क्या जापान ने भारत से बुलेट ट्रेन की कीमत बढ़ाकर सबसे बड़ी गलती कर दी? बाद के बीच 250 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार वाली बुलेट ट्रेन चलाने का निर्णय लिया था, जिसे 2026 तक पूरी तरह से सेटअप कर दिया जाना था। लेकिन जापान की वजह से ये बुलेट ट्रेन समय पर नहीं दौड़ पाएगी। जापान की बुलेट ट्रेन बनाने वाली कंपनी हिताची और कावासाकी ने भारतीय रेलवे से ज्यादा कीमत वसूलने की कोशिश की है। भारत के रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने फैसला लिया है कि अब भारत खुद ही बुलेट ट्रेन बनाएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो की अपडेट मिलती रहे। भारत की Indian railway production company ICF अब इंडिजीनियसली बुलेट ट्रेन बनाने की कोशिश में जुट चुकी है। जापान ने बुलेट ट्रेन की कीमत बढ़ाकर कितनी बड़ी गलती की है, इसका अंदाजा शायद अब जापान को हो रहा है। दरअसल मुंबई और अहमदाबाद के बीच बुलेट ट्रेन का 80 परसेंट काम पूरा हो चुका है, लेकिन इसमें जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो रही है वह जापान की है। जापान ने बुलेट ट्रेन की कीमत भारत के लिए बढ़ा दी है। जापानी कंपनियों का कहना है कि एक बुलेट ट्रेन के लिए Indian Railway को चार अरब साठ करोड़ रुपए देने होंगे। जापानी कंपनियों का कहना है कि भारत में क्लाइमेट चेंज अलग है और इसमें कई मॉडिफिकेशन करने होंगे। अब भारत की आईसीएफ बुलेट ट्रेन को खुद डेवलप करने पर जुट चुकी है। भारत की बुलेट ट्रेन जापान की तरह एडवांस नहीं होगी, लेकिन यह कॉस्ट फोकस्ड होगी। इसमें बायो टॉयलेट्स का उपयोग किया जाएगा। भारत के रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव का यह निर्णय देश की आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देगा और भारतीय रेलवे को नई ऊंचाइयों तक ले जाएगा। तो दोस्तों, भारत की इस नई पहल पर आपकी क्या राय है? कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।